स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज फिर से हम सभी पढ़ेंगे रसशास्त्र के कुछ बेहतरीन प्रश्न, और इस वीडियो में जो भी प्रश्न आप सभी को बताए जाएंगे पूरी तरह से उत्तर प्रदेश आयुर्वेद फार्मेसिस्ट के विषय के ऊपर ही निर्धारित हैं, उसी पे आधारित हैं। कोई भी बाहरी क्वेश्चन को इन्वॉल्व नहीं किया गया है। और यदि आप अदर स्टेट के हो, चाहे किसी भी अन्य राज्य के हैं और आयुर्वेद फार्मासिस्ट से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं या आप आयुर्वेद स्टाफ नर्स से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं, तो AyurBhaskar Institute आपका स्वागत करता है। यहाँ पे आयुर्वेद से रिलेटेड सभी भर्ती परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बेहतरीन ढंग से कराई जाती है। तो आप यदि चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर भर्ती परीक्षाओं से रिलेटेड तैयारी करना चाहते हैं तो आज ही प्ले स्टोर से AyurBhaskar App को इंस्टॉल कीजिए, वहाँ पे लॉगिन कीजिए। और दूसरी चीज़, हमारा जो ऐप है स्पेसिफिक है, वो एप्पल स्मार्टफोन में भी चलेगा। तो आईओएस से आप एप्पल का जो, अ, स्टोर है वहाँ से आप हमारा जो ऐप है वहाँ से भी डाउनलोड करके लॉगिन कर लीजिए, ताकि हमारे जो भी कोर्स स्पेसिफिक चीज़ें जो हैं वो आप सभी को मिलती रहें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए क्वेश्चन को देखते हैं। तो रसशास्त्र का जो पहला क्वेश्चन है वह है, इनमें से किस वेद, ये जो क्वेश्चन है वेद पे, वेद से लिया गया है। तो कह रहा है कि इनमें से किस वेद में अंजन का विस्तृत उल्लेख किया गया है। तो जब वेद की बात होती है तो वेद जो है बस चार ही हैं, और एक जो वेद है पंचम वेद, आचार्यों ने आयुर्वेद को भी कह दिया है, आयुर्वेद को पंचम वेद माना जाता है। लेकिन जब अंजन की बात की जाएगी, अंजन जो है जिसको हम काजल कहते हैं, अंजन को क्या कहते हैं? काजल। सामान्यतः काजल ही माना जाता है। और काजल के कई प्रकार हैं, जैसे सौवीरांजन, सौवीरांजन, तीक्ष्णांजन, तीक्ष्णांजन और स्त्रोतांजन। ऐसे काजल के टाइप आचार्यों ने बताए हैं, और सुश्रुत ने सबसे अच्छा काजल जो है स्त्रोतांजन को बताया है, तो वो विषय अलग है। लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है अंजन का विस्तृत उल्लेख किया गया है, तो अंजन का विस्तृत उल्लेख अथर्ववेद में किया गया है। किसमें किया गया है? अथर्ववेद में। आप सभी को यह भी पता होगा कि जो अथर्ववेद है आयुर्वेद का उपवेद है। आयुर्वेद जो है अथर्ववेद का उपवेद है। ये चीज़ दिमाग में रखिएगा कि आयुर्वेद को अथर्ववेद का उपवेद कहा गया है, क्योंकि अथर्ववेद में औषधियों से संबंधित, आयुर्वेद के उपक्रमों से संबंधित, चिकित्साओं से संबंधित सभी बातों को रखा गया है, मेंशन किया गया है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि इनमें से कभी भी वेद के विस्तृत वर्णन का बात किया जाए रसशास्त्र के संबंधित या अंजन से संबंधित, तो आप समझिएगा कि वह अथर्ववेद है। चाहे आयुर्वेद से संबंधित कोई भी बात अगर वेद में हो तो वह सबसे ज़्यादा अथर्ववेद में है। एक चीज़ और बता दें कि ऋग्वेद में भी कुछ धातुओं धातुओं की बात की गई है, लेकिन अंजन की बात नहीं की गई है, इसलिए हम अथर्ववेद को सही करेंगे। अगला प्रश्न अगर देखा जाए तो अगला प्रश्न जो दूसरा नंबर है वो कह रहा है कि चरक संहिता में कितने धातुओं का वर्णन है। ये चीज दिमाग में रखना है। चरक संहिता में कुछ गिने चुने ही धातुओं का वर्णन आचार्य चरक के द्वारा किया गया है और वह जो है मुख्यतः बस छह हैं। कितने हैं? छह। ये चीज दिमाग में रखना है। आचार्य चरक ने जो छह धातुओं का उल्लेख किया है वह विभिन्न प्रकार के हैं, जिसमें पहला जो है सुवर्ण, क्या है? सुवर्ण। दूसरा जो है ताम्र। कई मतलब कि जो छह हैं उन्होंने अलग-अलग नाम दिए हैं। ताम्र है, रजत है, त्रपु है, ठीक है। नोट भी कर सकते हैं आप, आप ज़्यादातर नोट करोगे तो आपके दिमाग में ये चीज़ रहेगा कि नहीं हमें याद भी हो रहा है। तो त्रपु है, सीसक और लौह, शीशक और लौह, ये छह धातुओं का उल्लेख जो है चरक संहिता में है। सुवर्ण किसे कह रहे हैं? स्वर्ण को, मतलब सोना को। किसे? सोना मतलब गोल्ड को। ताम्र तांबे को कहा जा रहा है, तांबे को ताम्र कहा जा रहा है। रजत चांदी को कहा जा रहा है। त्रपु जो है टीन को कहते हैं, किसे कहते हैं? टीन को। और शीशक शीशा को कहा जा रहा है। और लौह किसे कहा जा रहा है? लोहा को, ठीक है। इंग्लिश में इसे कहते हैं आयरन। और इसका जो पीरियोडिक टेबल में जो सिंबल है इसको हम क्या कहते हैं? एफ ई, ठीक है। सीसे को लैटिन नाम में प्लम्बम कहा जाता है, इसलिए पीबी से डिनोट करते हैं। टीना जो है टीन, जिसको एस एन से डिनोट किया जाता है। चांदी को एजी से डिनोट किया जाता है और तांबे को सी यू से डिनोट करते हैं और स्वर्ण को ए यू से डिनोट करते हैं। तो ये लैटिन नेम भी कभी-कभी पूछ देता है, या अंग्रेजी में भी जो है आप बता सकते हो। सोने को गोल्ड कहते हैं, ताम्र को कॉपर कहते हैं, रजत को सिल्वर कहते हैं, टीन जो है टीन को एस एन से ही डिनोट किया जाता है, ठीक है। और प्लम्बम जो है लेड मतलब कि शीशे को कहा जाता है और लोहे को आयरन कहते हैं। तो इस तरह से जो है चरक संहिता में जो उल्लेख है इन नामों से उल्लेख है, सुवर्ण, ताम्र, रजत, त्रपु, शीशक, लौह, इस तरह से याद रखिएगा। तो छह धातुओं का आचार्य चरक उल्लेख करते हैं। उसी तरह से अगला प्रश्न देखा जाए तो अगला प्रश्न क्या कह रहा है, उपरसों का प्रयोग चरक संहिता में कहाँ के लिए उल्लेखित किया गया है। अब ये जो प्रश्न है एक तरह से बहुत ही साधारण प्रश्न है, लेकिन अगर आप यदि कहीं और पढ़ रहे होंगे, कहीं भी किसी भी को-, कोचिंग संस्थान में पढ़ रहे होंगे, कहीं भी पढ़ रहे होंगे, तो आप अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो उस हिसाब से आप इसका जवाब दे सकते हो। क्वेश्चन फिर से पढ़ देते हैं, उपरसों का प्रयोग चरक संहिता में कहाँ के लिए उल्लेखित किया गया है। तो उपरसों के प्रयोग का जो भी प्रयोग जो भी होता है उपरसों का, वह बाह्य प्रयोग किया जाता है। मतलब कि कभी भी उपरसों को चरक संहिता में बताया गया है कि इन्हें हम बाहर ही प्रयोग करते हैं, शरीर के बाह्य अंगों में ही प्रयोग कर सकते हैं, ऊपर से ही इसको प्रयोग में लिया जा सकता है। तो आभ्यंतर प्रयोग नहीं होगा, आंतरिक प्रयोग, आभ्यंतर का भी मतलब एक तरह से आंतरिक ही होता है, तो ये सारे जो ऑप्शन है गलत हो जाएंगे, बस एक बाह्य प्रयोग होगा। चरक संहिता में लिखा हुआ है कि उपरसों का प्रयोग जो है बाह्य करना है, ठीक है। आप सभी को बता दें कि AyurBhaskar App पे जो सीटें हैं आयुर्वेद फार्मासिस्ट की लिमिटेड हैं, और अभी तक अगर आपने क्लासेस नहीं ली हैं तो आप क्लासेस जल्दी से जल्दी ले लें, ऐसा ना हो कि आप समय व्यतीत कर दो और फिर क्लासेस आपको ना मिले। और दूसरी चीज़, जो स्टाफ नर्सें हैं, आयुर्वेद स्टाफ नर्सें हैं, उनकी भी क्लास यहाँ पे पूरी कंप्लीट करा दी गई है और एग्ज़ाम की डेट जो है टल गई है। एग्ज़ाम अब चुनाव के बाद होंगे या चुनाव की गिनती जो वोटिंग है उनकी गिनती के बाद होंगे, तो आपके पास समय बहुत है, आप क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सुश्रुत संहिता में धातु प्रयोग के साथ किया गया शब्द, सुश्रुत संहिता में धातु प्रयोग के साथ किस शब्द का उल्लेख है? क्वेश्चन एक बार और पढ़ देते हैं। सुश्रुत संहिता में धातु प्रयोग के साथ किस शब्द का उल्लेख है? धातु प्रयोग मतलब धातु प्रयोग जो है उसे किस शब्द से सुश्रुत संहिता में कहा गया है? तो उसके लिए वर्ड जो है यूज होता है अयस्कृति। क्या है? अयस्कृति। तो अयस्कृति का शाब्दिक जो अर्थ है वह धातु प्रयोग ही हुआ। तो सुश्रुत संहिता में धातु के लिए अयस्कृति शब्द का प्रयोग किया गया। ये याद करने वाला प्रश्न है, याद हो जाएगा तो फिर लाइफ बन जाएगी, यह सोच करके याद करना है। जो भी क्वेश्चन आपको पढ़ाए जा रहे हैं आप ये मत समझिएगा नहीं भौकाली प्रश्न है, ऐसा नहीं होगा, वैसा नहीं होगा, कुछ भी आ सकता है। तो पढ़िए पहले और खूब दबा के पढ़ना है ताकि फार्मासिस्ट की नौकरी जो है ले लेनी है। आप सभी को जान करके बहुत हैरत होगा कि टक्कर बहुत कम लोगों में है। आप लोग बहुत भाग्यशाली हो, पेट दिए थे, फार्म भर दिए तो बहुत भाग्यशाली हो, अब नौकरी नहीं होगी तो फिर कभी नहीं होगी, ऐसा सोच करके पढ़ाई करना, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन करके आना है। अगला प्रश्न देखते हैं, कह रहा है कि सुश्रुत ने अंजनों में किस अंजन को उत्तम बताया है। अभी हमने आगे पहले ही बता दिया था अंजन के प्रकार में कौन सा अंजन जो है सबसे अच्छा सुश्रुत बताते हैं। तो सुश्रुत जो अंजन है सबसे अच्छा कौन सा बता रहे हैं? स्त्रोतांजन। स्त्रोतांजन का जो उत्पत्ति है, सुश्रुत का मानना यह है कि सिंधु नटी, नदी के तट पे ये जो है बनता है। तो इस हिसाब से वो स्त्रोतांजन को कहते हैं कि बहुत अच्छा है आंखों के निर्मलीकरण के लिए, मतलब इसे साफ सुथरा बनाने के लिए बहुत अच्छा ये काजल है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि वाग्भट ने अष्टांग संग्रह में लौह के जो दो भेद बताए हैं उनमें से एक कृष्ण और अन्य क्या है। तो दिमाग में दो चीजें आप रख लीजिएगा याद करने के तरीके से। वाग्भट ने अष्टांग संग्रह में लौह के जो दो भेद बताए, तो ये एक प्रश्न हो गया ना एक तरह से। ऐसे भी प्रश्न हो सकता है कि वाग्भट ने अष्टांग संग्रह में लौह के कितने भेद बताए हैं, तो दो भेद। एक तो उत्तर यहां से आ रहा है, अब यहां पे साफ साफ लिख दिया एक भेद, जो दो भेद है उसमें से एक जो है कृष्ण है, हमें दूसरा बताना है अन्य क्या है, क्या वह मृदु है, क्या तीक्ष्ण है, क्या कांत है, क्या पुष्पराग है। तो वह जो भेद है अगला वह है तीक्ष्ण। तीक्ष्ण का मतलब क्या है, जो चमकीला है, चमकता है, उसके भेद को वाग्भट ने बताया। तो वाग्भट ने अष्टांग संग्रह में दो भेद बताए हैं लौह के, एक कृष्ण और दूसरा तीक्ष्ण। ठीक है, आगे चलते हैं। पढ़ते रहो, नहीं तो फिर आपको दिक्कत होगी। नहीं पढ़ेंगे तो दिक्कत है कि सब कुछ होते हुए भी आप छट जाओगे, कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए एकदम जोर लगा दीजिए, जो भी प्रश्न दिए जाएं दस बार देखिए, दस बार क्या बीस बार देखिए, आपके पास समय है तो दिन भर देखते रहिए, कुछ और काम मत कीजिए, बस पढ़ाई ही कीजिए। बेशक में खाया पिया ना पचे चलेगा, लेकिन बस परीक्षा तक आपको ऐसे जीवन व्यतीत करना है ताकि आपकी नौकरी जो है हो जाए। तो दबा करके पढ़ना है। तो देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि अष्टांग हृदय में आंख के रोगों के लिए किसके अंजन का प्रयोग का उल्लेख किया गया। अब बस ये जो बताया जा रहा है इसी के लिए कहा जा रहा है, अष्टांग हृदय में बस बताया जा रहा है। अष्टांग हृदय में आंख के रोगों के लिए किसके अंजन का मतलब किससे बना अंजन प्रयोग करने के लिए अष्टांग हृदय में कहा गया है, तो वह कहा गया है पारे से। पारे से बना हुआ अंजन। पारे को हम क्या बोलते हैं, पारे को सिंपली जो है हम मरकरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मरकरी। दिमाग में रखना है, मरकरी इंग्लिश में क्या कहते हैं, मरकरी कहा जाता है। तो पारा। तो अष्टांग हृदय में आंखों के रोग के लिए किसके अंजन का प्रयोग किया जाता है, पारे का। ठीक है, अगला अगला प्रश्न कह रहा है डॉक्टर हजारी प्रसाद शुक्ल ने, आप शब्द देखिएगा ऐसे ही आचार्य का नाम अंकित है, आप ये मत समझिएगा कि सर ने ये गलत लिख दिया है, ऐसा नहीं है, ऐसे ही इनका नाम अंकित होता है। तो डॉक्टर हजारी प्रसाद शुक्ल ने रस संप्रदाय के विषय में कौन सी पुस्तक लिखी है, रस संप्रदाय के विषय में ये वाली। तो अगर इस तरह से भी प्रश्न आए कि रम रस संप्रदाय की जो विषय है वह कौन सा है, रस संप्रदाय का विषय कौन सा है, या रस संप्रदाय का जो ग्रंथ है वह कौन सा है, तो वह है सिद्ध संप्रदाय विकास। और अगर इस तरह से भी प्रश्न है तब भी उत्तर क्या होगा, सिद्ध संप्रदाय विकास की जो पुस्तक है वह डॉक्टर हजारी प्रसाद शुक्ल के द्वारा लिखी हुई है। ठीक है, और एक ही संप्रदाय की बुक है, रस संप्रदाय की। दिमाग में इस चीज को रखना है, याद करते रहिए।
नहीं तो इसके बाद जो संकट आएगा, भर्ती तो आ जाएगी लेकिन सिलेक्शन नहीं होगा, ये चीज़ दिमाग में रखना है। मोटिवेशन जरूरी है, अपने आप को खुद इसमें उलझाए रखिए। हम तो कहेंगे कि आप अपने कमरे में जहाँ भी पढ़ते हो सारे जो भी MCQ के क्वेश्चन आंसर हैं पूरा रूम जो है पार्ट दीजिए लिख करके, ताकि कहीं भी प्रश्न दिखे तो उसको रट जाइए, याद कीजिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि रसार्णव, रसार्णव किस शताब्दी का संग्रह ग्रंथ है? तो रसार्णव जो है बारहवीं शताब्दी का संग्रह ग्रंथ है। तो ये चीज याद रखना है, भूलना नहीं है। रसार्णव किस शताब्दी का ग्रंथ है? वह है बारहवीं शताब्दी का, याद करना है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है रसशास्त्र की लिखित अब तक जो सामग्री उपलब्ध हुई है उसमें किसका नाम सर्वप्रथम आता है? तो यह भी प्रश्न आप याद रखिएगा, बहुत बेहतरीन प्रश्न है। कह रहा है उसमें किसका नाम सर्वप्रथम आता है? तो रसशास्त्र की जितनी भी लिखित अब तक की सामग्री उपलब्ध हुई है उसमें सबसे पहले या सर्वोत्तम जो स्थान है किसका आता है? रस रत्नाकर का। किसका स्थान आता है? रस रत्नाकर का। ऐसे ही बहुत सारे बेहतरीन प्रश्न हमारे पास उपलब्ध हैं और हम ऐसे ही बेहतरीन प्रश्नों को आप सभी के लिए लेकर के आते रहेंगे। और यह जो रसशास्त्र की जो सीरीज छूटी है, जो भी रसशास्त्र की जो सीरीज चल रही है, इसका क्रम नहीं टूटेगा। इसको हम तब तक देंगे जब तक आपके पाठ्यक्रम के सभी प्रश्न जो हैं सम्मिलित न हो जाएं। लेकिन हमारी भी बाध्यता है, तो यूट्यूब पे उतना ही मिलेगा जितनी हमें ज़रूरत है। जिस तरह से हम क्वेश्चन आप सभी को प्रोवाइड करा रहे हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जा रहे हैं, तो उतने ही दिए जाएंगे जितना हम दे सकते हैं। बाकी सारे जो प्रश्नों का संग्रह है वह हमारे ऐप पे अवेलेबल होगा, सारी चीज़ें वहीं पे दी जाएंगी। यहाँ पे सीमित सामग्री ही हम दे सकते हैं, सारी चीज़ें हम फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं दे सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपके कोई अन्य सहपाठी अभी तक क्लासेस ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, हमारे चैनल पे नहीं पहुंच पाए हैं, तो वहां तक वीडियो को पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।